ओम शांति। आज 27 नवंबर 2022 है। हर रोज़ हम साकार वतनवासी ब्राह्मण उस निराकार परमात्मा को परम धाम से अपने मीठे प्यार के और याद के बंधन में बांध कर ले आते हैं और रोज़ उनकी मुरली हम सुनते हैं। मुरली से प्रतीत होता है जैसे बाबा बच्चों के प्रति बंधा हुआ है, लेकिन ये बंधन जितना सूक्ष्म है उतना शक्तिशाली। और ये बंधन सिर्फ बाबा को ही नहीं खींच सकता, ये बंधन हमारी प्रारब्ध को भी खींच सकता है। आइए जानते हैं इस बंधन के बारे में आज के अव्यक्त इशारों से। ब्राह्मण जीवन की नेचर है याद में रहना। ब्राह्मण जन्म लेना अर्थात याद का बंधन बांधना। जैसे वह ब्राह्मण जीवन में कोई ना कोई निशानी रखते हैं, तो इस ब्राह्मण जीवन की निशानी है याद। याद में रहना नेचुरल हो, इसलिए याद की अलग, सेवा अलग की नहीं, दोनों इकट्ठा हो। आज बाबा ने याद को बंधन बताया है, लेकिन ये बंधन हम आत्माओं को बांधता नहीं, लेकिन हमें मुक्त कर देता है। अपने पुराने स्वभाव संस्कार से मुक्त, इस दुनिया की पुरानी बातों से मुक्त, व्यर्थ से मुक्त और अपने विकर्मों के बोझा से भी मुक्त, यहाँ तक कि कर्म भोग से भी हम मुक्त हो जाते हैं। भल परिस्थितियाँ आती हैं, लेकिन उन परिस्थितियों से हम बंधते नहीं हैं, लेकिन अपने पुरुषार्थ में उड़ती कला से हम उड़ते रहते हैं। और इस बंधन से स्वयं हम भगवान को भी बांध सकते हैं। वो भी इस बंधन में बंध कर हमारे सामने हमेशा हाजिर नाजिर रहता है। साथ ही साथ हमारी जो श्रेष्ठ प्रारब्ध है, वो प्रारब्ध भी इसी बंधन से बंधी हुई आती जाती है हमारे पास। तो आज बाबा ने बताया कि जैसे लौकिक ब्राह्मण भी कोई ना कोई निशानी रखते हैं, भले ही वो अपनी ऊंची स्थिति का यादगार चोटी हो या योग, योग के पवित्रता के बंधन में बंधना जनेऊ हो, लेकिन कोई ना कोई बंधन, कोई ना कोई निशानी ब्राह्मणों के पास रहती है, या हमेशा अपने हाथ से अच्छे कर्म करने का कलेवा हो।
तो ये सब हमारे इस समय के याद के ही स्वरूप हैं। याद से ही ऊंची स्थिति बनती है। याद ही बंधन है जो हमें पवित्र रहता रखता है और हमेशा परमात्मा को बांधे रखता है। और याद ही वो एक साधन है जिससे हम अपने कर्मों में श्रेष्ठता ला सकते हैं और अपने विकर्मों को विनाश कर सकते हैं। तो ये निशानी इस जीवन की हमें अनमोल देन है, एक नेचुरल बर्थ राइट है, गिफ्ट है। इस गिफ्ट को जितना यूज़ करेंगे उतना ही ये हमें वैल्यूएबल बनाएगा और हमारी यादगार बनाएगा। ओम शांति।